Hello friends, welcome back. आज का मेरा पूरा दिन साफ़ सफाई में ही बीतने वाला है। तो अभी मैंने यहाँ से स्टार्ट कर लिया है। तो साफ़ सफाई करती बार ही मैं क्या करती हूँ कि जो भी धोने वाले कपड़े हैं उनको साथ में ही मतलब लगा देती हूँ धुलने के लिए। मेरे साफ़ सफाई का काम भी कंप्लीट होता रहता है और कपड़े भी धुलते रहते हैं। तो जितने भी मेरे कपड़े होंगे धुलने वाले उन सबको मैं पहले इकट्ठा कर लूँगी, फिर शिफ्टों में धोती चलूँगी, क्योंकि मशीन की भी अपनी लिमिट है। तो पहले तो मैंने ये सोफ़ा कवर जो भी बेड शीट्स हैं सारा सब कुछ निकाल लिया, धुलने वाला रख दिया साइड में, और नई बेडशीट सोफ़ा कवर सब कुछ लगा लिया साफ़ जो थे। फिर मैं ये सब कुछ सेट कर लूँगी जो भी है। फिर साथ में ही साफ़ सफाई एक एक कमरे का मतलब करती भी जाऊँगी और ऐसे ज़्यादा बर्डन भी नहीं लगता। अदरवाइज़ अगर एक बारी में ही सारा कुछ फैला दे तो फिर तब भी फिर बहुत दिक्कत रहती है। एक तो हमारे, मैंने बताया था ना कि हमारे घर बहुत खुले खुले और बड़े बड़े से होते हैं, तो अगर इस तरह से पूरा दिन अगर सफाई करने लग जाओ तो पूरा दिन निकल जाता है, पता ही नहीं चलता टाइम का फिर। और फिर साफ़ सफाई तो साफ़ सफाई फिर बाद में बच्चे तो फिर वैसे ही बनाते भी चलेंगे साथ साथ। तो ये मैंने धुलने वाले कपड़े भी लगा रखे हैं साथ साथ में, तो ये एक एक करके ये भी निकलते चलेंगे। बाकी जो बच गए मेरे कपड़े हाथ से धुलने वाले और ये जो अभी मैंने निकाले कुछ अलग, तो वो मैं बाद में मतलब चलते जाएंगे साफ़ सफाई के साथ साथ। तो आज मैं नीचे से भी साफ़ करूँगी, ये अब बंद रहता है ऐसे तो कमरा, लेकिन आज यहाँ से भी साफ़ सफाई करूँगी। तो वो सब तो मैं शूट नहीं करूँगी क्योंकि आज मुझे सारे घर की सफाई करनी है, तो बहुत ज़्यादा मतलब लेट हो जाता है, इसलिए मैं फटाफट से अपना काम निपटाऊंगी क्योंकि पता नहीं सफाई में अभी कितना ज़्यादा टाइम लगने वाला है। फिर बाहर का भी सारा कुछ आज देखना पड़ेगा। फिर वैसे भी कल से नवरात्रि स्टार्ट है और मैं भी थोड़ा मॉर्निंग में लेट ही उठती हूँ, आजकल छुट्टियाँ हैं बच्चों को, तो फिर इसलिए मतलब सारा कुछ सेट कर लूँगी अच्छे से। और फिर अब जब नीचे का कवर अप हो जाएगा सारा कुछ तो फिर चलूँगी ये ऊपर। फिर यहाँ से तो मैंने कर लिया था साफ़ सफाई, लेकिन फिर भी बच्चे फिर से फैला ही लेते हैं, तो वो तो चलो साथ साथ में चलता ही रहता है पूरा दिन, ये तो भला काम ही है। तो और फिर ये मेरी भांजियाँ आई थी, तो ये अभी खाना खा रहे हैं और बच्चे इनके साथ मस्ती कर रहे हैं। तो और ये सारे मतलब मैं आपको रूम रूम दिखा रही हूँ कि इतने सारे कमरे मेरे को साफ़ करने पड़ेंगे। और किचन का तो हाल ही बहुत बेकार है, मतलब सारा फैला हुआ है। तो आज तो मुझे फिर ये मतलब किचन से लेके के हर जगह ही, फिर अभी ये ये तो फ्रंट वाले कमरे थे, अभी बैक में भी आज मुझे देखना पड़ेगा क्योंकि स्टोर रूम भी बहुत मतलब कई दिनों से मैंने देखा नहीं है। तो चलिए स्टोर रूम भी दिखा देती हूँ आपको, ये भी बहुत फैला हुआ है, तो इसको भी थोड़ा बहुत मतलब साफ़ सफाई यहाँ से अरेंज करूँगी।
और फिर ये बैक वाले कमरे हैं तो यहाँ पर भी मेरा सामान फैला होता है क्योंकि यहाँ पे मैं कई बार नीटिंग के वीडियो शूट करती हूँ। तो ये देखिए मेरी नीटिंग के जहाँ भी जाऊँ, इस रूम में मतलब पड़ा ही होगा कुछ ना कुछ। तो और ये हमारा कमरा है, इसमें मतलब फ्रंट से भी डोर है और बैक से भी। तो यहाँ पे ये देख सकते हो आप बच्चे तो फिर मतलब ये तो सबसे गंदा होता है। फिर ये नीटिंग वाली चैनल के लिए मैंने ये कॉलर बना रही थी, रात को कंप्लीट नहीं हो पाया था तो इसको भी मैंने फिर जब थोड़ा बहुत मुझसे काम निपट गया तो इसको भी मैंने किया। अभी बाकी यहाँ की सफाई भी रह गई है, लेकिन वो बाद में। और ये मेरा चुटकू साथ में ही भागवत चला हुआ है तो यहाँ पे जैसे ही गाने स्टार्ट होते हैं तो इनका भी ये डांस स्टार्ट हो जाता है। तो इनकी मस्ती तो बस चली रहती है पूरा दिन। और ये तो बहुत ही ज़्यादा शरारती है, जब देखो तब बस अपनी शरारतों से कोई ना कोई कारस्तानी करता ही रहता है। अभी ये इंजॉय कर किचन तो बहुत फैला हुआ था, इसलिए और कोई वीडियो तो मैं शूट नहीं कर पाई। साफ़ सफाई में बहुत ज़्यादा टाइम बीत गया मतलब फिर कैमरा मेरा कहाँ था कोई पता नहीं था। तो ये चटनी मैंने बनाई थी, इसको मैंने पहले बना लिया था मतलब मॉर्निंग में बनाई थी। तो ये मैं आपको बताती हूँ कि ये pudine ki chatni मैंने बनाई है तो इसके लिए ये देखिए धारा धनिया, ये लहसुन, कुछ हरी मिर्चें, प्याज वगैरह ये सब कुछ रखा हुआ है। अब मैं ज़्यादा मेहनत तो मैं नहीं करती सिलबट्टे पे, लेकिन बस ग्राइंडर में इन सबको डाल देना है, इजीली आपकी चटनी बन, आपकी चटनी नहीं, ये इसकी पुदीने की चटनी बना रही हूँ। तो बस ग्राइंडर में सबको थोड़ा थोड़ा मैंने पहले चॉप कर लिया, फिर उसके बाद अब डाल देना है। बाकी आपको ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि ग्राइंडर आपके लिए फुल मेहनत कर लेगा। तो मैं इसमें ही सब कुछ डाली हुई है, नमक मैंने ऐड कर लिया इसमें और थोड़ा सा ये अजवाइन डालूँगी मैं इसमें। अजवाइन अच्छी होती है इसमें pudine ki chatni में, मुझे इसका फ्लेवर बहुत अच्छा लगता है। और फिर ये मैं डाल रही हूँ आमचूर पाउडर। तो आमचूर पाउडर की जगह मैं तो हमेशा ही आंवला पाउडर यूज़ करती हूँ, तो वही मैंने यहाँ पे यूज़ किया है। बाकी आप नींबू भी यूज़ कर सकते हो, तो नींबू से ज़्यादा खटाई तो नहीं मिलती। थोड़ी सी मैंने ये इसमें चीनी डाली है, इससे टेस्ट बहुत ही अच्छा हो जाता है। तो बस ग्राइंडर चला दो और आपकी ये चटनी बन के रेडी हो जाती है। बस ज़्यादा मेहनत करने की भी ज़रूरत नहीं पड़ती क्योंकि ग्राइंडर खूब मेहनत कर लेता है। बस आज के लिए इतना ही। अच्छा लगे तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए।